Realme X7 Max 5G MediaTek Dimensity 1200 6nm 5G processor के साथ इंडिया में लॉन्च हो चुका है और आज इस वीडियो में हम इसका फुल बैटरी ड्रेन तो करने ही वाले हैं, साथ में इसकी PUBG खेल के पूरी एकदम बैटरी ड्रेन करेंगे। तो आपको PUBG का गेमिंग रिव्यू भी दे दूंगा, इस प्रोसेसर के साथ कैसी परफॉर्मेंस मिलती है, कितने अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है। आप देख सकते हैं 100% यहाँ पे ये बैटरी चार्ज है। हम हीटिंग टेस्ट भी करेंगे इसका, तो बैटरी उस हिसाब से ड्रेन करेगी। स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह 1080p पर सब कुछ आगे चल के मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैंने PUBG वगैरह ऑन कर दिया, PUBG on कर दिया और यहाँ पे अब मैं इसमें टाइमर भी ऑन कर चुका हूँ। अब देखते हैं एक बार के लिए इसका स्टार्टिंग जो शुरुआत का जो टेम्परेचर है वो कितना रहता है। 31 के आसपास रहा, पीछे की तरफ से आप देख सकते हैं 31 32 के आसपास आपको टेम्परेचर इसका मिलता है। इसके अलावा आगे से भी देखेंगे तो 31 32 के आसपास ही है। उससे पहले अब यहाँ पे मैं आपको इसके ग्राफिक्स वगैरह क्या मिलते हैं आपको वो भी बता देता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट जो ग्राफिक्स आते हैं वो HD high पे सेटिंग आती है, लेकिन HDR का ऑप्शन भी है और अल्ट्रा फ्रेम रेट का ऑप्शन भी है। अगर आप ग्राफिक्स HD balance पर करते हैं तो अल्ट्रा ही फ्रेम रेट मिलेगी, लेकिन स्मूथ में खेलेंगे तो एक्सट्रीम तक जा सकते हैं। That means 60 FPS आपको इसमें आराम से मिलने वाला है। आगे FPS metre की मदद से मैं आपको चेक भी करा दूंगा। सबसे पहले गेम खेल के देखते हैं।
Target down! Nice shot! Expired! Reloading! Enemy down!
Killing spree for the blue team!
Kill! Cover me! Enemy down! Target down! No mercy! Reloading! Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Kill! Dead! Enemy down! Kill!
Killing spree for the blue team!
Marked a location.
Nice shot! Target down! Clear!
Dead! Expired! Dead! Nice shot!
The red team doesn't have a lot of time left.
No mercy! Dead! Cover me! Clear! Expired! Enemy down!
Killing spree for the red team!
Blue team victory!
तो फ्रेंड्स TDM मैंने यहाँ पे इसमें खूब प्ले कर लिया और आपको वीडियो भी दिखाया, क्लिप भी, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिली। बीच में यहाँ पे इसका जो बैटरी टेम्परेचर है वो सॉरी बैटरी जो स्टेटस है वो आपको चेक करा देता हूँ। तो आप देखेंगे बैटरी है वो 50% पे आ गई है और जो कि अभी इसका टाइम दिखा रहा है 2 घंटे और 15 मिनट हमने यूज किया है। टाइमर भी अपना स्टॉप वॉच भी चेक कर लेते हैं, तो 2 घंटे 10 मिनट आप देख सकते हैं ये दिखा रहा है, तो लगभग उतना ही टाइम सेम है। आपको इसका बैटरी यूजेज है वो भी दिखा देता हूँ। तो फ़ोन बैटरी यूजेज में जाएंगे और आप देख सकते हैं PUBG ने ही मोस्टली यहाँ पे इसका जो बैटरी है वो कंज्यूम किया है। तो आप 50% बैटरी आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी मैं इसमें कंटिन्यू कर रहा हूँ। हर गेम का स्क्रीन रिकॉर्डिंग मैंने किया है 1080p पे। अब आप देख सकते हैं एरेंगल में आ गए यहाँ पे और FPS आप देखेंगे तो 60 के आसपास आपको मिलता है। आगे चल के आपको मैं वीडियो क्लिप दिखाने वाला हूँ, उसमें बीच में एक बार FPS metre दिखाऊंगा, आप चेक कर लेना। तो यहाँ पे एक बार एरेंगल भी खेल के देखते हैं कैसी परफॉर्मेंस मिलती है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे इरेंगल का अपना गेम खत्म हो गया है यहाँ पे ब्रिज गेम की मदद से। लेकिन अब बात करते हैं FPS, आप देख सकते हैं 59, 60, 52, 60 के आसपास ही रहता है। तो 60 के अराउंड इसका हर पूरा आपको एकदम एक्सट्रीम फ्रेम रेट पर आपको एकदम बढ़िया स्मूथ परफॉर्मेंस इसमें गेमिंग की मिलने वाली है। यहाँ पे एक चीज़ आपको चेक करना चाहूँगा, ये इरेंगल खेल रहा हूँ मैं 20 मिनट से, आप देखिए, और यहाँ पे इसका टेम्परेचर बीच में मुझे लगा कि थोड़ा हाई हो गया, इसलिए मैंने मीटर से चेक किया। पीछे की तरफ तो 43 देखिए, 42, एक बार 46 भी आया। यहाँ पे शायद आप प्रोसेसर वगैरह सब कुछ होगा तो यहाँ पे थोड़ा हीट हो रहा है, 45 भी आया। लेकिन आगे से देखिए आप 47, 48 चला गया। लेकिन ये क्यों गया, क्योंकि मैं 1080p पे साथ में स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ और इरेंगल खेलते हुए लगभग 20 मिनट मुझे हो चुके हैं। आप देख सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू है, तो उस वजह से थोड़ा यहाँ पे टेम्परेचर हाई हुआ है। 2% बैटरी रिमेनिंग का ऑप्शन आ गया और देखते हैं अभी आप कितना घंटा अपना ये बैटरी चला।
4500 mAh आपको इसमें बैटरी मिलती है और उस हिसाब से हम देखते हैं अभी कितने घंटे ये फुल मैंने यहाँ पे उस पूरा एकदम से एंगल कंटिन्यू प्ले किया, कंटिन्यू हर गेम की स्क्रीन रिकॉर्डिंग की, एकदम एक्सट्रीम एकदम इंटेंस बैटरी ड्रेन टेस्ट किया इसका। तो आप देख सकते हैं 46 अभी भी टेम्परेचर इसका जो डिस्प्ले की तरफ से वो दिखा रहा है, तो 46 के अराउंड टेम्परेचर रहता है और गर्मी का टाइम भी है तो थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे टेम्परेचर है। बाकी कोई इश्यू नहीं है हीटिंग का, क्योंकि मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग साथ में चालू कर रखा था इतनी देर, तो उस वजह से थोड़ा दिखा रहा है। अब आप देख सकते हैं 2% पावर पे आ गया है और वो 4 घंटे 3 मिनट यहाँ पे इसमें दिखा रहा है टाइमर में, जिसको मैंने स्टॉप कर दिया है। बैटरी यूजेज आप देख सकते हैं 97.37% PUBG का और बाकी ये और चीज़ है। तो हम यहाँ पे आपको बोल सकते हैं कि इसमें गेमिंग के लिहाज से एकदम शानदार ये प्रोसेसर है। डिस्प्ले क्वालिटी सुपर एमोलेड बढ़िया मिलती है और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाली है, तो उस हिसाब से बैटरी भी बैकअप बढ़िया और 50 वोट की चार्जिंग भी आपको मिलती है। तो ये उस हिसाब से अच्छा फोन I hope आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।
Enemy down!
Thanks for watching, thank you very much.
Blue team victory!
Killing spree for the blue team!